हर व्यक्ति के जीवन में अच्छे और बुरे दिन आते हैं। ऐसा असंभव है कि व्यक्ति को हमेशा सुख मिले। दुख हमें ये एहसास दिलाता है कि सुख होता क्या है। अगर दुख नहीं मिलेंगे तो सुख का एहसास भी नहीं होगा। अगर दुखों से बचना है तो आपके पास सिर्फ एक ही रास्ता है, वो है अच्छे कर्म और ईश्वर में आस्था और अपने से बड़े लोगों का सम्मान, और जो लोग आपसे छोटे हैं, चाहे उम्र में हो, चाहे कद में हो या किसी भी तरीके से हो, उनकी इज्जत करना और पशु पक्षियों का सम्मान करना, प्रकृति का सम्मान करना। क्योंकि इस दुनिया में जो दोष है ना, वो बहुत सारे दोष है। अगर आप प्रकृति का नुकसान करते हो तो प्रकृति का भी आपको श्राप पड़ता है। अगर आप गाय का, पशु का, पक्षी का अपमान करते हो तो उसका भी श्राप पड़ता है। आप नदी का अपमान करते हो तो नदी का भी श्राप मिलता है। आप पिता का अपमान करते हो, माता का अपमान करते हो, उसका भी श्राप आपको मिलता है। गुरु का अपमान करते हो तो उसका भी श्राप आपको मिलता है। ये सब श्राप दोषों में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इन सब चीज़ों से आपको बचना चाहिए और यही सब चीज़ें आपके जीवन में दुख लाती हैं। मेरा नाम है एस्ट्रोलॉजर sachin sikka और मैं बात करने वाला हूं साप्ताहिक राशिफल की। ये दिसंबर के पहले सप्ताह का साप्ताहिक राशिफल होगा और इस सप्ताह में क्या कुछ आपके साथ घटित हो सकता है इसके बारे में हम जानेंगे। और ये जानकारी सामान्य जानकारी है, किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है। हम अलग-अलग राशियों की बात करेंगे अलग-अलग वीडियो में। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है इस सप्ताह में, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। चलिए शुभारंभ करते हैं साप्ताहिक राशिफल का आपकी अपनी चंद्र राशि से या नाम राशि से। आपको अगर मेरी बात अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को दबाइए और सभी लोगों से एक ही आग्रह है कि कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा, क्योंकि भगवान का नाम ही हमारे जीवन से दुखों को मिटाने की ताकत रखता है। आइए शुभारंभ करते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kanya rashi वालों की। kanya rashi वालों, आपकी जो ग्रहों की स्थिति है वो इस प्रकार है। मास आरंभ में केतु kanya rashi में लग्न में, शुक्र तुला राशि के द्वितीय भाव में, सूर्य प्लस मंगल वृश्चिक राशि के तृतीय भाव में, बुध धनु राशि में चतुर्थ भाव में, शनि कुंभ राशि के षष्ठ भाव में, राहु मीन राशि का सप्तम भाव में, बृहस्पति मेष राशि का अष्टम भाव में, चंद्रमा मिथुन राशि का दशम भाव में चलायमान है। ग्रह वक्त वक्त पर अपना स्थान परिवर्तन करके अन्य ग्रहों के साथ मिलते जुलते रहेंगे और शुभ अशुभ दोष बनाते रहेंगे। एक से तीन तारीख की बात की जाए दिसंबर की, तो समय कुछ अच्छा रहने वाला है। आप कुछ अच्छा करने वाले हैं, आपकी विचार अच्छे होंगे, आपकी सोच अच्छी होगी, आप परिवार की सभी ज़रूरतों को पूरा करने की कोशिश करेंगे, आप में परिपक्वता आएगी, यानी कि आप गंभीर हो जाएंगे, आप सीरियस होकर काम करेंगे, घर की सारी व्यवस्थाएं सुधारेंगे, घर में जो भी कुछ गड़बड़ है उसको सुधारने की कोशिश करेंगे। आप में सहन शक्ति का भाव रहेगा। चार पाँच छः को आधा दिन सही नहीं है, काम में भटकाव रहेगा, आपके जो सहकर्मी हैं बिल्कुल भी आपका सहयोग नहीं करेंगे, आपसे वो जी चुराएंगे, आपसे काम से जी चुराएंगे, हर तरफ से आपको परेशानी और निराशा हो सकती है। मौसम का भी आपके स्वास्थ्य पर विपरीत असर पड़ सकता है। सर्दी पड़ रही है कई इलाकों में, कहीं बर्फ़ भी पड़ रही है, तेज हवाएं चल रही हैं, तो आपको सर्दी वगैरह लग सकती है। चिंता आपकी बढ़ सकती है और बेकार की चिंताओं में आप फंसे रहेंगे। प्रातःकाल स्नान वगैरह करने के बाद अगर आप थोड़ा सा योग मेडिटेशन करें, भगवान विष्णु की आराधना करें तो बहुत अच्छा रहेगा, तब घर में सुख शांति बनी रहेगी। सात तारीख को समय अच्छा आ जाएगा, चंद्रमा आपकी स्वयं की राशि में परिभ्रमण करेंगे, पैसों की आना जाना शुरू हो जाएगा और कार्य क्षेत्र में नए आविष्कार और चमत्कार होंगे, चिंताएं दूर हो जाएंगी। तो कुल मिलाकर चार पाँच छः तारीख को आधा दिन सही नहीं है, आधा दिन अच्छा है। kanya rashi के जातकों के सोचे हुए काम इस सप्ताह में कुछ अड़चनों और बाधाओं के बाद पूरे हो जाएंगे, यानी पहले निराशा होगी, सुबह निराशा होगी, शाम को काम बन जाएंगे, ऐसा समझ ले। कार्य क्षेत्र में आपके गुप्त शत्रु सक्रिय रहेंगे, लेकिन चाह कर भी आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। आपको अपने सीनियर और जूनियर दोनों का सहयोग प्राप्त होगा, जिनकी मदद से आप सभी प्रकार की बाधाओं और परेशानियों को आसानी से दूर करने में कामयाब रहेंगे। यदि आप किसी प्रोजेक्ट या किसी विशेष काम पे लगे हुए हैं तो उसको पूरा होने से आपको लाभ भी होगा और समझ लीजिए कि लाभ तभी होगा जब आप उसको लीक नहीं करेंगे, यानी काम पूरा होने से पहले ही आप लोगों को बताने लगे कि मैं ये काम कर रहा हूँ, ऐसे कर रहा हूँ, वैसे कर रहा हूँ, तो दिक्कत आ सकती है। अन्यथा अगर आप चुपचाप काम करेंगे तो सफलता मिल जाएगी, पहले ही गुणगान ना करें। यदि आप नौकरी में हैं या किसी तो आप का समय अच्छा चलेगा। कोई व्यापार करते हैं तो व्यापार में कुछ बदलाव करके आप अपनी बिक्री को भी, अपनी आमदनी को भी इस सप्ताह में बढ़ा पाएंगे। इस संबंध में आपको बहुत सोच समझ कर निर्णय लेना है कि आपको किस तरीके से बदलाव करना है और उससे क्या आपको रिजल्ट मिलेंगे। करियर और कारोबार से जुड़ा कोई भी कदम जल्दबाजी या बिना सोचे समझे कन्फ्यूज़न में, गलतफहमी में मत उठाइएगा। सप्ताह जैसे जैसे बीतेगा आपका धन बढ़ेगा, खर्चा भी थोड़ा बहुत बढ़ेगा। इस दौरान बेवजह की चीज़ों में पैसा खर्च होने के कारण आपका मन थोड़ा सा परेशान हो सकता है। रिश्ते नाते की दृष्टि से सप्ताह का पूर्वार्ध का समय थोड़ा सा प्रतिकूल रहेगा। इस दौरान किसी व्यक्ति विशेष को लेकर आप परिवार में थोड़ा मनमुटाव हो सकता है, मतलब किसी बाहरी की वजह से आप लोग के घर में कलह कलेश हो सकता है। बात परिवार की की जाए तो परिवार की की जाए तो परिवार में प्रेम संबंध बना रहेगा, आपस में सब लोग एक दूसरे से अच्छे से बात करेंगे, बड़े बूढ़े एक दूसरे का सम्मान करेंगे। और आपके शुभ चिंतक जो हैं, आपको जो आपकी जो आपके जीवन में जो आपका अच्छा चाहते हैं, उनको आप इग्नोर ना करें, उनकी बातों पर भी ध्यान दें। सप्ताह जैसे जैसे बीतेगा घर में किसी मांगलिक कार्य को लेकर भी चर्चा हो सकती है। जीवन में कठिन समय में आपका जीवन साथी आपका साथ देगा, आपका लव पार्टनर आपका साथ देगा या देगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो अ, सब कुछ ठीक है, बस किसी तीसरे व्यक्ति की वजह से आपके घर में कुछ मतभेद पैदा हो सकते हैं, उनकी बातों को लेकर आप लड़ सकते हैं। मतलब कहते हैं ना, दूसरे की आग में आप जलकर अपने घर को आग लगा सकते हैं। इससे आपको बचने की कोशिश करनी चाहिए और थोड़ा-सा सर्दी वगैरह से बचना चाहिए। वैसे तो आपके अ, क्या कहते हैं, राहु मीन राशि के सप्तम भाव में बैठे हैं, तो पति-पत्नी के बीच में थोड़ी बहुत नोक-झोंक तो लेकर आएंगे, लेकिन इस नोक-झोंक से कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि शनि आपके छठे भाव में बैठे हैं, तो नोक-झोंक के बाद प्यार मोहब्बत भी हो जाएगा। और देखा जाए तो अगर आपकी कोई संपत्ति का मामला चल रहा है, पैतृक संपत्ति या कोई पैसा फंसा हुआ है, तो उसमें आपको राहत मिल सकती है, वो पैसा आपको मिल सकता है। तो खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और आनंद से हनुमान जी का नाम जपते हुए, बजरंग बाण का पाठ करते हुए इस पूरे सप्ताह को बताइए। आपको इस पूरे सप्ताह में हनुमान जी की उपासना और बजरंग बाण का पाठ करना है। इससे आपकी जो चिंताएं हैं, आपकी जो परेशानियां हैं, जो अशुभ समय है वो टल जाएगा और आपको पूरे सप्ताह सही समय देखने को मिलेगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे कमज़ोर हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली की जांच कराएं ताकि आपके कमज़ोर सितारों को सही करने के हम उपाय बता सकें। हरिओम, नमस्कार।